हरियाणा लोक सेवा आयोग ने इंटरव्यू के अंक देने के लिए बनाया नया सिस्टम दोस्तों। सीधे लैपटॉप पर लिखेंगे इंटरव्यू बोर्ड के सदस्य अपने अपने अंक। लिफाफा भी सीलबंद होगा दोस्तों, अब अंक जोड़ने में नहीं होगी कोई गलती। हरियाणा लोक सेवा आयोग ने पारदर्शिता में एक और कदम आगे बढ़ाया है। अब इंटरव्यू के अंक देने के लिए नया सिस्टम बनाया जा रहा है। इंटरव्यू बोर्ड के सदस्य अपने अपने अंक सीधे लैपटॉप पर दर्ज करेंगे। ये अंक किसी अन्य सदस्य को नहीं दिखाई देंगे। अंक एनक्रिप्टेड में होंगे और ये तभी अंकों में परिवर्तित होंगे जब इन्हें इन्हें डिस्क्रिप्टेड में परिवर्तित किया जाएगा। ये अंक तभी दिखाई देंगे दोस्तों, तभी परिवर्तित होंगे अंकों में जब इनको डिक्रिप्टेड ही किया जाएगा। इंटरव्यू बोर्ड के सदस्य पहले की तरह अपने अंक हार्ड कॉपी में भी लिख, लिखेंगे, उस पर हस्ताक्षर करेंगे और सील बंद कर देंगे। आयोग के चेयरमैन आलोक वर्मा के निर्देशन में आयोग में यह नया सिस्टम तैयार किया गया है। इससे जहां आयोग का रिजल्ट तैयार हो सकेगा, वहीं इसमें गोपनीयता के साथ साथ कोई भी साक्षात्कार में किसी भी उम्मीदवार के अंक बदल नहीं सकेगा। हालांकि बदलने का स्कोप तो पहले भी समाप्त था, मगर अब यह फिजिकल के साथ साथ डिजिटल फॉर्म में भी दर्ज होगा और सुरक्षित रहेगा। यह सिस्टम एडीए के इंटरव्यू से 13 दिसंबर से शुरू किया गया है दोस्तों। 13 दिसंबर से इसकी शुरुआत हो चुकी है। उम्मीदवार ड्रॉ के जरिए खुद चुनते हैं इंटरव्यू बोर्ड। जैसे ही उम्मीदवार इंटरव्यू के लिए पहुंचते हैं तो उन्हें चार चार के ग्रुप में डिप्टी सेक्रेटरी सतीश सैनी के पास जाकर अपना कोड और इंटरव्यू बोर्ड खुद चुनना होता है। कोड को अपने गले में पहनते हैं और चार डिब्बों में से उम्मीदवार अपना अपना इंटरव्यू बोर्ड की पर्ची इन डिब्बों में से निकालते हैं। सिस्टम पर ही उम्मीदवारों के रोल नंबर के सामने दिया गया कोड और इंटरव्यू बोर्ड का नाम नंबर दर्ज किया जाता है। इसके बाद बोर्ड के सामने जाने से पहले उम्मीदवार का कोड और बोर्ड का नंबर दर्ज किया जाता है। इससे पारदर्शिता रहती है। न तो इंटरव्यू बोर्ड के किसी सदस्य को पता होता है कि उसके पास कौन सा उम्मीदवार आएगा और न ही किसी उम्मीदवार को पता होता है कि उसका इंटरव्यू किस बोर्ड के पास होगा। इंटरव्यू समाप्त होते ही उम्मीदवार को आयोग का परिसर छोड़ना पड़ता है। इंटरव्यू बोर्ड के हर सदस्य के पास अपना अपना लैपटॉप होगा।
इंटरव्यू बोर्ड आयोग के एक सदस्य की अध्यक्षता में गठित होता है। इसमें चार एक्सपर्ट भी शामिल होते हैं दोस्तों। बोर्ड के सभी पाँचों सदस्यों के पास अलग अलग लैपटॉप होता है। ये लैपटॉप आयोग ने मुहैया करवाए हैं। हर लैपटॉप को पासवर्ड के साथ खोला जाता है। जैसे ही उम्मीदवार बोर्ड के सामने उपस्थित होगा, वैसे ही सभी लैपटॉप के साथ उम्मीदवार का कोड प्रदर्शित होगा। उम्मीदवार का नाम, पता वगैरह कुछ नहीं होगा। इंटरव्यू के बाद हर सदस्य अपने अपने लैपटॉप में अंक दर्ज करेगा। जैसे ही ये सबमिट करेगा, अंक एनक्रिप्टेड हो जाएगा। फिर बोर्ड का वह सदस्य भी अपने इन अंकों को बदल नहीं सकेगा, वह सीधा क्लाउड पर स्टोर हो जाएगा। बोर्ड का सदस्य अगले अलग से पेपर पर भी उम्मीदवार के कोड नंबर के सामने अंक लिखेगा, इस पर हस्ताक्षर करेगा। इंटरव्यू के बाद प्रिंट निकालकर उस पर भी हस्ताक्षर करेगा। इस तरह तीन तरह से वे अंक दर्ज हो जाएँगे, एक पूरे प्रिंट के साथ, एक साथ एक हाथ से नोट किए हुए और एक डिजिटल फॉर्म में दर्ज होंगे। दोनों लिफाफे सील बंद हो जाएँगे। इंटरव्यू के अंक एनक्रिप्टेड होंगे, रिजल्ट में कोई गलती नहीं होगी, डिप्टी सेक्रेटरी ने कहा है। हरियाणा लोक सेवा आयोग के डिप्टी सेक्रेटरी सतीश सैनी ने बताया है कि आयोग के चेयरमैन आलोक वर्मा के निर्देशन में ये नया सिस्टम शुरू किया गया है, इसे लागू कर दिया गया है। इससे जहां इंटरव्यू के अंक एनक्रिप्टेड होंगे, उनके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं कर पाएगा, क्योंकि जिस क्लाउड पर यह दर्ज होंगे उसे डिक्रिप्ट करने के लिए तीन सदस्यों के अलग-अलग पासवर्ड के साथ ही दर्ज करने होंगे। इससे रिजल्ट में कोई गलती नहीं होगी। पहले गलती की संभावना बनी रह, रह सकती थी। क्योंकि इंटरव्यू के अंक दशमलव में होते हैं, इसलिए सिस्टम अपने आप ही अंक जोड़ेगा, इसलिए रिजल्ट जल्दी तैयार होगा। उम्मीदवार को सिर्फ कोड दिए जाते हैं और उन्हें इंटरव्यू बोर्ड का पता नहीं होता है कि किसके पास इंटरव्यू होगा। बोर्ड के सदस्य अपने अपने अंक लैपटॉप में दर्ज करते हैं। जैसे ही इंटरव्यू समाप्त होगा, लैपटॉप का डाटा समाप्त हो जाएगा। ये लैपटॉप और क्लाउड इंटरनेट से जुड़े नहीं जुड़े हैं।